दोस्तों आज बात करेंगे हम फ्यूजी फिल्म कैमरास की और यहाँ पर आप कुछ मॉडल्स देख पा रहे हैं। ये मॉडल्स बिगनर्स के लिए भी बहुत अच्छे हैं। इसमें कुछ मॉडल्स और कुछ मॉडल्स हैं जो लोग professional लेवल पे photography करना चाहते हैं या वीडियोग्राफी करना चाहते हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। तो आज मैं मिलूंगा अभी फ्यूजी फिल्म के रिप्रेजेंटेटिव से और उनसे जानने की कोशिश करेंगे इनके क्या फीचर्स हैं, कौन सा मॉडल किस तरह के फोटोग्राफर्स के लिए अच्छा रहेगा, किस प्राइस के अंदर है और क्या बेस्ट फीचर्स है उसमें। तो कहीं मत जाइएगा, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों इस वक्त मैं जयपुर में शुभ्रांशु सेल्स में हूँ और यहाँ पर मिलेंगे हम मिस्टर मुकेश से और मुकेश से बात करेंगे। मुकेश, तो आज थोड़ा हमें बताइए कि ये जो आप कैमराज हैं, पांच कैमराज, ये कैमराज के मॉडल्स क्या-क्या फीचर्स हैं, किस प्राइस में है, किस तरह के फोटोग्राफर्स के लिए, वीडियोग्राफर्स के लिए अच्छे रहेंगे। तो मेरे ख्याल से शुरू करें यहाँ से, मतलब बिगनर लेवल से।
बिल्कुल सर, या आ, ये मॉडल है सर x-a7, फ्यूजी का बेसिक मॉडल है।
ओके,
ये ब्लॉगिंग टाइप का यूज़ में ले सकते हो आप नॉर्मली।
थोड़ा सा आप इधर आ जाइए। हाँ, इसको थोड़ा सा हाथ में उठा लेते हैं, है ना, ताकि हम थोड़ा देखते जाएंगे, दर्शक को भी देख पाएंगे।
हाँ,
ये थोड़ा सा कैप हटा देते हैं इसकी ज़रा।
एक्चुअली में क्या है सर, x-a7 जो मॉडल है ये बेसिक मॉडल है फ्यूजी का, पंद्रह पैंतालीस लेंस के साथ आपको मिलता है।
ओके
इसमें जो लेंस है वो मोटराइज जूम लेंस है। आपको अदर ब्रांड में अगर आप जाते हैं तो उसमें जर्क आता है, इसमें ईजीली आप इजी टू ऑपरेट करके नॉर्मली आप किसी भी चीज़ को सब्जेक्ट में फोकस। और चौबीस मेगापिक्सल का कैमरा है इसका, थ्री सिक्सटी इसकी रूटेड डिस्प्ले है। फ्यूजी फिल्म के अंदर आपको जो बेनिफिट मिलेगा, एक तो मिलेगा आप लाइव चार्जिंग पॉइंट, इसमें सी टाइप का चार्जिंग है, आप कंटिन्यू लगाते भी रहिए और कंटिन्यू शूट भी करते रहिए, इसमें ये बेनिफिट है।
ओके
दूसरा बेनिफिट है आप लाइव वगैरह भी इसमें जा सकते हो। फ्यूजी की एक ऐप होती है एक्स सीरीज के नाम से, ऑनलाइन आप देख के तो डायरेक्टली लाइव भी जा सकते हो बिना किसी डिवाइस के।
ओके।
और थ्री सिक्सटी रोटेट है इसकी डिस्प्ले, वाईफाई इनबिल्ट है, आप फ़ोन से एज ए रिमोट की तरह ऑपरेट कर सकते हैं कनेक्ट करके।
तो ये जो भी कोई लोग अभी मान लो photography सीखना शुरू कर रहे हैं या जो लोग एक छोटा मोटा ई कॉमर्स का काम करना चाहते हैं, प्रोडक्ट photography टाइप, वो इसमें हो जाएगी। और इसके अंदर जैसे ये तो किट लेंस है, आपने बताया फिफ्टीन फोर्टी फाइव का, अपार्ट फ्रॉम दैट इसमें और कौन कौन से लेंस की कॉम्पेटेबिलिटी है?
बिल्कुल हो जाएगी सर। आ, एक कॉम्बो लेंस आता है टेली लेंस, इसका पचास दो सौ तीस। इसके अलावा फ्यूजी में दो सीरीज चलती है, एक एक्सअप और एक एक्सी। एक्सअप सीरीज़ थोड़ा कॉस्टली सीरीज़ है और एक्सी सीरीज़ जो है वो थोड़ा बजट में भी है। तो एक्सी में आपको थर्टी फाइव मिल जाएगा, fifty M M F two में मिल जाएगा। तो आप नॉर्मली शूट कर सकते हो। एफ टू बहुत अच्छा अपर डेप्थ ऑफ फील्ड भी देता है और शार्पनेस डिटेल वगैरह भी आपको अच्छी मिलेगी उस लेंस में।
हाँ, तो ये इससे अच्छा, जैसे कि इसमें फ्लिप आउट स्क्रीन है पूरा दिया हुआ है, तो इसमें you can do vlogging also.
या हाँ, या बिल्कुल कर सकते हैं सर आप। इजी टू सेल्फी मोड पे आप इसमें ले सकते हैं उसको। नॉर्मली आप माइक वगैरह भी लगाने के लिए इसमें पोर्ट दिया हुआ है, three point five M M का आपका माइक भी इसके अंदर लग जाता है।
इससे ऊपर जो मॉडल आता है वो आता है सर XT200। दोनों में डिफरेंट।
अच्छा, नहीं इस पर अभी आएंगे। आ, इसका पहले थोड़ा एक तो प्राइस बताइए, क्या प्राइस है?
ठीक है। प्राइस सर इसकी एमआरपी तो है करीब साठ हज़ार रुपये, लेकिन बेस्ट प्राइस आपको ये पड़ेगा फोर्टी सिक्स का।
फोर्टी सिक्स थाउजेंड का, मतलब कोई आपके स्टोर पे आता है लेता है तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड में मिल जाता है पूरा।
बिल्कुल बेस्ट, बिल्कुल सर।
तो आप ये कैमरा को किस किस को रिकमेंड करेंगे? क्या इस पर सिर्फ photography करने वालों के लिए अच्छा है या इसमें आप वीडियो भी शूट कर पाएंगे या दोनों चीज़ आप कर सकते हैं?
सर आप दोनों चीज़ें इसमें कर सकते हैं, photography एंड वीडियोग्राफी। photography में इसके अंदर व्यू फाइंडर नहीं है, आप डिस्प्ले पे देख के ही शूट कर सकते हैं। और वीडियो के अंदर नो क्रॉपिंग, फोर के थर्टी पी तक आप स्लो शूट कर सकते हैं। एक सौ बीस फ्रेम तक इसमें स्लो मोशंस भी है।
ओके, वन ट्वेंटी तक है, one twenty F P S. Okay great. तो ये आ, जैसे आपने बताया बिगनर के लिए, अब जैसे फ्यूजी फिल्म है, वाई फ्यूजी फिल्म अगर कोई लेना चाहे, जैसे और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं, तो आप क्यों रिकमेंड करना चाह रहे हैं कि फ्यूजी फिल्म बेस्ट है?
बिल्कुल सर।
ऐसी क्या चीज़ है जो फ्यूजी फिल्म को थोड़ा दूसरों से अलग बनाती है?
सर एक्चुअली में फ्यूजी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत टाइम से है करीब करीब। और दूसरा जो है फ्यूजी सारे मिररलेस कैमरास बनाती है। कुछ जो प्लस पॉइंट है, फोर के नो क्रॉपिंग है। बेसिक मॉडल में भी आपको माइक पोर्ट मिल जाएगा, वीडियो के लिए थर्टी पी तक मिल जाएंगे फोर के के अंदर, और स्लो मोशन एक सौ बीस फ्रेम मिल जाएगा, चार्जिंग पॉइंट लाइव मिल जाएगा। सब में अडेप्टर लगाना होता है, इसमें लाइव आप चार्ज भी कर सकते हो, एज it shoot भी कर सकते हो।
ओके ग्रेट। सो दोस्तों ये आपने देखा मॉडल फ्यूजी फिल्म का x a seven, जो कि लगभग जैसे बता रहे कुछ फोर्टी सिक्स थाउजेंड में आपको मिल जाता है। ना केवल इसके ऊपर आप photography अच्छी कर पाएंगे, बल्कि अगर आप कोई एक यूट्यूबर हैं, ट्रैवल व्लॉगर हैं, ट्रैवल photography करते हैं या शौकिया काम करते हैं तो उसके लिए बहुत ही अच्छा है। काफ़ी लाइट वेट है उठाने में and it looks very nice.
या
जो इसका लुक है वो भी देखने में काफ़ी खूबसूरत है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कैमरा पे। अब बात करते हैं अगला मॉडल हमारा, ये मॉडल कौन सा है?
XT200, ये x-a7 से जस्ट ऊपर का मॉडल है। x-a7 और x-t200 में सिर्फ व्यू फाइंडर का फ़र्क है। इसमें एक व्यू फाइंडर अटैचमेंट कर दिया photography के लिए, ताकि आपका बैटरी वगैरह भी सेव रहता रहे। अब उसमें लाइव डिस्प्ले चलता है तो बैटरी भी ज़्यादा पीता है कैमरा।
तो थोड़ा सा एक बार इसे हम ज़रा उठा के थोड़ा दर्शकों को दिखा देते हैं, थोड़ा क्लोजअप। ये थोड़ा सा एक बार निकाल, इसमें लेंस कौन सा लगा हुआ है?
पंद्रह पैंतालीस ही आता सर।
ये साथ में आता है किट लेंस।
बिल्कुल किट लेंस है। इसमें एक कॉम्बो पैकेज और आता है पचास दो सौ तीस के साथ। तो आपको अगर आप सिंगल लेंस लेते हैं तो ये आपको बेस्ट प्राइस फिफ्टी सिक्स का पड़ेगा। कॉम्बो में अगर आप लेते हैं तो सेवेंटी फोर का आपको बेस्ट प्राइस पड़ेगा।
तो ये कैमरा भी जो है बिगनर के लिए अच्छा है काफ़ी।
या बिल्कुल सर।
और फीचर्स
फीचर सेम है, जो x-a7 में है वही x-t200 में है। चौबीस मेगापिक्सल आपका कैमरा है, थ्री सिक्सटी डिस्प्ले रोटेड है, फोर के थर्टी पी तक है, नो क्रॉपिंग है। इसमें जो एक्सटर्नल है एक गिम्बल मोड है, उसमें स्टेबलाइजेशन नहीं है। इसमें स्टेबलाइजेशन की जगह एक गिम्बल मोड दे दिया। जब भी आप हाथ वगैरह में शूट करते हो तो जर्क आता है। इसमें गिम्बल मोड ऑन करने के बाद आपके सब्जेक्ट को काफ़ी हद तक ये स्टेबलाइजेशन का वर्क करता है।
मतलब विदाउट गिम्बल आप हैंडल शूट कर रहे हैं तो फुटेज जो है काफ़ी स्मूथ निकल के आती है।
बिल्कुल कर सकते
ओके, सो इसका क्या प्राइस है अभी?
हैं। इसका सिंगल लेंस पड़ेगा सर फिफ्टी सिक्स का और कॉम्बो में पड़ेगा आपका सेवेंटी फोर का।
ओके, तो यहाँ पर अगर आपको व्लॉगिंग करनी है, आपको photography करनी है, तो ये दोनों कैमरा ही काफ़ी अच्छे हैं। जो लोग फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ का दोनों का काम करना चाहते हैं और आजकल जैसे सोशल मीडिया पे काफ़ी लोग अपना कंटेंट बनाते हैं, तो उनके लिए मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा रहेगा।
बिल्कुल सर, काफ़ी बेस्ट रहेगा।
और लेंसेज उसमें सेम कॉम्पेटेबिलिटी।
बिल्कुल सर।
ओके, उसके बाद अगर हम थोड़ा सा ऊपर चलें तो, तो उसमें फिर अपने पास और कौन सी मॉडल्स हैं यहाँ पे?
उसके ऊपर सर फिर एस एस टेन आता है, जो अभी जस्ट लेटेस्ट न्यू लॉन्चिंग ही हुई है कुछ टाइम पहले ही। ये टी फोर की जस्ट कॉपी है, चौबीस मेगा पिक्सल है। ये एकदम ब्लॉगिंग के हिसाब से भी आप normal wedding photography, fashion photographer वगैरह सब कुछ यूज़ में ले सकते हैं। इसकी ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी दी हुई है कंपनी ने। चौबीस मेगा पिक्सल का इसको कैमरा बनाया हुआ है, चार सौ पच्चीस एरिया फोकस पॉइंट दिया हुआ है। फ्यूजी में एक आई फोकस और आता है, आई फोकस सब में होता है, लेकिन इसके अंदर जो है एक ऑटो है, आपको राइट आई को फोकस करना हो तो आप वो ऑन कर सकते हैं, लेफ्ट को करना हो तो दोनों ऑन कर सकते हैं।
ओके, तो ये थोड़ा सा मतलब इन दोनों कैमरा के कंपैरिजन में थोड़ा ये एमेच्योर लेवल का बोल सकते हैं या सेमी professional या कैसा मतलब?
या सेमी professional अपन कह सकते हैं सर इसको। सकते सर।
ओके ओके ग्रेट। सो इसका क्या प्राइस है अभी?
आ, सर इसकी बॉडी भी आती है, किट के साथ अठारह पचपन लेंस भी आता है और सोलह अस्सी भी आता है।
तो आप पहले एक तो इसका सिर्फ बॉडी का प्राइस बताइए, फिर किट लेंस जो आता है उसका प्राइस, और इसके साथ और कौन-कौन से ऐसे अच्छे लेंस हैं जो एक फोटोग्राफर जो अब बिगनर के ऊपर आ चुका है और एक अच्छी photography करना चाह रहा है कि भाई मैं एक वेडिंग photography करूं।
हाँ
आ, क्योंकि फ्यूजी में एक चीज़ मुझे अच्छी लगी, मैंने हालांकि इसका रिव्यू किया है अपने चैनल पे और बहुत अच्छा कैमरा है, पर्सनली मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। आ, जो मुझे अच्छी चीज़ लगी फ्यूजी फिल्म की, वो उसकी बेस्ट चीज़ लगी colour science, because right from the camera आपको कलर्स जो हैं वो बहुत ही नेचुरल और uh, ऐसा नहीं लगता है कि उसको एडिट करने का ज़रूरत है, ज़्यादा उसमें काम करने की ज़रूरत है। आ, लेकिन फिर भी आप इसका एक तो बॉडी का प्राइस बताइए, एक किट लेंस का, और इसमें और अच्छे लेंस अगर लगाने हो तो कौन-कौन से लेंस की ऑप्शंस हैं?
ठीक है। आ, देखो सर, इसकी बॉडी का प्राइस एमआरपी तो एक लाख रुपए है, लेकिन बेस्ट प्राइस जो पड़ेगा आपको एटी एट का पड़ेगा,
ओके, सो अंडर वन लाख में आपको बॉडी मिल जाती है।
बिल्कुल मिल जाएगी। और दूसरा लेंस होता है इसका किट लेंस अट्ठारह पचपन, जो एफ टू से एफ फोर होता है, वेरिएबल अपर्चर होता है। अट्ठारह पे टू पॉइंट एक वर्क करेगा, पचपन पे फोर करेगा। उसके साथ आपको पड़ेगा ये एक अठारह का। और एक आता है इसका सोलह अस्सी लेंस। सोलह अस्सी जो एजेड वर्क करता है चौबीस एक सौ बीस का करता है, क्योंकि इसमें क्रॉप फैक्टर होता है।
तो जो सोलह अस्सी का बता रहे सिक्सटीन एटी का, वो क्या अपना एफ फोर है या एफ टू पॉइंट एट या टू?
वो सर एफ फोर फिक्स है, और फ्यूजी के अधिकतर जो लेंसेज फिक्स है उसके अंदर अपर्चर लेंस रिंग में ही मिलेगा आपको। और ये एफ फोर फिक्स है, और ये पड़ेगा आपको वन थर्टी सिक्स का सोलह अस्सी के साथ।
सोलह अस्सी के साथ, ओके। तो ये किस तरह के आप फोटोग्राफर्स को रिकमेंड कर रहे हैं?
फैशन फोटोग्राफर कर सकता है, वेडिंग में अच्छा यूज़ में ले सकते हो आप, एक अमेसर टाइप भी आप इसको यूज़ में ले सकते हैं।
ओके, उसके बाद हम आगे बढ़े हैं दोस्तों, तो यहाँ पर फिर ये कौन सा मॉडल है?
ये सर एक्स टी थ्री है जो दो हज़ार अट्ठारह से काफ़ी पॉपुलर रहा है ये मॉडल, और काफ़ी अच्छा चला भी है। और फ्यूजी जो बनाती है टी थ्री को, इसमें इजी टू ऑपरेट बना दिया। एक्चुअली में shutter aperture I S O upon ring के जरिए अलग अलग करना होता है, इसमें सब कुछ फ्यूजी ने डिस्प्ले ऊपर ही दे रखा है आपको। ये आपकी शटर स्पीड है, ये आपके आईएसओ है, ये एक्सपोजर है, अपर्चर फ्यूजी का रिंग में होता है और वाइट बैलेंस आपको अंदर से सेट करना होगा। और कुछ शॉर्टकट्स की दी हुई है, आप चाहो तो आप उसके अंदर वाइट बैलेंस वगैरह सेट करके आप यूज़ में ले सकते हैं।
राइट नो ये कैमरा एक्चुअली बहुत अच्छा है। इनफैक्ट इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने वीडियोस वीडियो फिल्म्स बहुत बनाई है।
हाँ।
बट ओनली ड्रॉबैक जो मुझे इसमें एक लगा वो इसका बैटरी लाइफ।
हम्म। हाँ, बैटरी लाइफ काफ़ी कम है।
बैटरी इसका बैटरी लाइफ जो है इसका बहुत कम है। Otherwise friends this camera is बहुत अच्छा कैमरा है। अगर आपका एक मिनट, आज आज की तारीख में क्या प्राइस है इसका पहले बताइए।
हाँ सर, इसकी बॉडी पड़ेगी आपको करीब करीब एक लाख नाइन्टी सिक्स के समथिंग, और अट्ठारह पचपन के साथ पड़ेगा एक बाईस का, और सोलह अस्सी के साथ पड़ेगा वन थर्टी एट का।
वन थर्टी एट का पूरा। ओके सो गाइज अगर आप एक ऐसा कैमरा ढूंढ रहे हैं, स्पेशली इस कैमरा को क्योंकि मैंने यूज़ किया, मैं बता रहा हूँ आपको वीडियोस के लिए कैमरा बहुत अच्छा है। Only drawback is the battery life. जो मुझे लगा कि बैटरी लाइफ मतलब इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा बैटरी खरीदना पड़ता है, But this camera still in even in 2021 आप इसमें बहुत अच्छी क्वालिटी के वीडियो शूट कर सकते हैं अगर आपका काम स्पेशली वीडियोग्राफी का है।
बिल्कुल सर।
Apart from that it is very good for photography also. ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, मैंने पर्सनल यूज़ किया है। चलिए अब बात करते हैं हमारे अगले last but not the least, this is Fujifilm X T four, right?
या सर,
तो इसमें आपने ऑलरेडी लगाया हुआ है सोलह पचपन का।
सोलह पचपन F two forty.
ओके अच्छा, तो आपने सबसे बेस्ट लेंस लगा के रखा है यहाँ पे। ओके, तो अब इसके थोड़े से आप फीचर बताइए, क्या फीचर्स हैं और ये किन लोगों के लिए कैमरा अच्छा रहेगा।
सर एक तो professional photographer, wedding में अच्छा यूज़ में आता है, ए पी एस सी सेंसर है कैमरा का, और इसमें ऑप्शन आपको दो कलर मिल जाते हैं, सिल्वर और ब्लैक। इजी टू ऑपरेट है, जैसे मैंने कि अभी बताया एक्स टी थ्री सेम है। एक्स टी थ्री से इसमें थोड़ा सा अपडेट है कि एक तो इसमें सिक्स पॉइंट फाइव का स्टेबलाइजेशन दे दिया, डिस्प्ले रूटेड दे दी, दो मेमोरी कार्ड स्लॉट दे दिए। कंपनी इसके साथ तीन सौ एम बी पी एस का कार्ड भी अभी एफ ओ सी में दे रही है, बैक भी आता है। और दूसरा जो है इसके अंदर आप स्टिल और वीडियो का मोड अलग-अलग दे दिया है इसके अंदर।
अच्छा,
उसके अंदर जो है आपको एज ए सेट करना होता है, इसी में दो मोड कंपनी ने अलग से दे दिए, स्टिल एंड मोड। इसमें भी तीन आती हैं, बॉडी आती है, सोलह पचपन आता है, सोलह पचपन के साथ अभी कंपनी ने ऑफर दिया हुआ है, पचास एक सौ चालीस के साथ भी ऑफर दिया हुआ है और आठ सोलह के साथ भी ऑफर दिया हुआ है। वैसे जो इसके साथ किट लेंस आता है वो अट्ठारह पचपन आता है और सोलह अस्सी आता है।
तो ये जो जैसे लेंस है आप बता रहे हैं सोलह सिक्सटीन फिफ्टी फाइव, तो ये फिक्स्ड है मतलब टू पॉइंट एट ना, मतलब सिक्सटीन टू फिफ्टी फाइव तक you can shoot on two point eight, two point eight.
बिल्कुल सर, two point eight
Okay, इसका जो प्राइस है अभी आज की डेट में एक्स टी फोर का ओनली बॉडी का क्या प्राइस है?
ओनली बॉडी पड़ेगी सर आपको वन थर्टी टू की, और अट्ठारह पचपन के साथ पड़ेगा आपको वन फिफ्टी फाइव का।
अठारह पचपन जो किट लेंस आता है।
हाँ, और सोलह अस्सी के साथ जो पड़ेगा आपको पड़ेगा वन सेवेंटी सिक्स का।
ओके, तो ये अब आप मुझे बताइए, जैसे ये वैसे क्रॉप सेंसर कैमरा है, फुल फ्रेम तो है नहीं पूरा, तो उस हिसाब से आपको नहीं लगता थोड़ा प्राइस ज़्यादा है? Because and why people should use crop sensor camera in 2021 इतना पैसा डाल के, भाई इसमें आपको फुल फ्रेम ही मिलता है, उसका मतलब ये क्यों आप इस कैमरा को थोड़ा सा अलग मानते हैं, या फ्यूजी फिल्म कहता है कि भाई ये थोड़ा सा कलर साइंस तो अच्छा है, वो मैं मैंने यूज़ किया है तो मैं वो जानता हूँ कलर साइंस अच्छी है उसकी, बट डिफरेंस क्या है?
बिल्कुल सर,
मतलब अब क्रॉप क्रॉप सेंसर कैमरा है, ठीक है, एक जो मुझे लगता है कि भाई आप इतना पैसा डाल रहे हो आपको क्रॉप सेंसर मिल रहा है, थोड़ा सा पैसा ऐड करोगे तो फुल फ्रेम मिल जाएगा, तो why should people buy this?
बिल्कुल Sir. APS-C के अंदर क्या होता है, एक तो बजट आपको सस्ता मिल जाता है और दूसरा
नहीं, वो तो बजट तो सस्ता मिल रहा है, नहीं बजट सस्ता नहीं, आप इसकी प्राइस अगर कंपेयर करोगे तो इसमें आपको एक फुल फ्रेम कैमरा भी दूसरे ब्रांड्स में मिल जाते हैं, बट अपार्ट फ्रॉम दैट हम क्यों लें मतलब इसको कि अगर इसमें भाई uh, क्या चीज़ ऐसी खास है?
सर खास तो देखो फ्यूजी के कलर्स है, खुद की प्रोफाइल्स फ्यूजी खुद बनाता है एफ लॉक की, और फीचर्स वाइज अगर अपन बात करें तो जितना फुल फ्रेम में नहीं आता जितना एपीएससी में फ्यूजी दे देता है। दूसरा है मिररलेस, मिररलेस और सीरीज़ भी बहुत इसकी आपको बजट में ही पड़ेगी, ज़्यादा कॉस्टली नहीं पड़ेगी।
ओके, और इसका जैसे आपने प्राइस, इसमें भी दो कलर आते हैं मेरे ख्याल से, सिल्वर और ब्लैक पूरा, ठीक है।
हाँ, सिल्वर और ब्लैक।
तो गाइज़ ये जो है फ्यूजी XT-4 बहुत ही एक अच्छी कैमरा बॉडी है, मिररलेस है, जैसा कि बता रहे हैं इसके अंदर आपको जो है फ़ोटो और इसके लिए वीडियो के लिए आई थिंक वो एक ही उससे सेटिंग्स चेंज नहीं होता पूरा फ़ोटो और उस वीडियो पे जब आप स्विच ओवर करते हैं पूरा, तो ये चीज़ अच्छी है।
बिल्कुल सर, नहीं अलग अलग करना होगा। या
आ, इसके अंदर एक बार फ्लिप स्क्रीन भी है इसका, आप देख पा रहे हैं। तो अब मेजर जो डिफरेंस XT-3 और XT-4 में क्या फ़र्क है, मतलब क्योंकि मुझे लगभग एक सा ही लग रहा है, इसमें फ़र्क क्या है?
ठीक, एक तो डिस्प्ले रोटेट कर दी सर इसकी, और दूसरा जो है इसका स्टेबलाइजेशन थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर दिया है, बैटरी बैकअप इसका बहुत अच्छा कर दिया है XT-3 को देखते हुए।
हम्म।
XT-3 का बैकअप है करीब करीब एक घंटा समथिंग, उसका डेढ़ से दो घंटा आराम से चल लेता है बैटरी बैकअप।
और इसका ऑटो फोकस कैसा है वीडियो में?
हाँ बहुत फास्ट है सर, 425 एरिया फोकस पॉइंट है, आई फोकस वगैरह सब कुछ इसमें है, जोन सेंटर वगैरह सारे फोकसिंग पॉइंट दिए हुए हैं।
ओके, और बैटरी लाइफ कैसा है इसका?
बैटरी लाइफ बहुत अच्छा है सर, करीब करीब डेढ़ से दो घंटे तक आपको शूट करके देगा। काफ़ी अच्छी एम एच की बैटरी दी है कंपनी ने आपकी यार इसके अंदर।
ओके, बट मेरा ऐसा मानना है आप मिररलेस यूज़ कर रहे हो तो आपको बैटरी तो एक्स्ट्रा लेनी ही पड़ती है यार, वो मतलब आप, क्योंकि मैं खुद भी मिररलेस यूज़ कर रहा हूँ और आपको कंपनीज बोलती हैं बट अल्टीमेटली आपको एक दो बैटरी एक्स्ट्रा रख के चलनी ही पड़ती है।
हाँ बिल्कुल सर। हाँ आप एक्सटर्नल के लिए बैटरी ग्रिप ले सकते हैं या बैटरी भी रख सकते हैं, भाई ज़्यादा यूजेज है तो आप एक्सटर्नल बैटरी ग्रिप भी ले सकते हैं। और नॉर्मली अपना ठीक है दो तीन घंटे का शूट है तो आप एक बैटरी और एक्स्ट्रा रख सकते हो। photography में दिक्कत नहीं है, photography में एक बैटरी आपको करीब करीब पाँच सौ क्लिकिंग दे देगी ईजिली।
तो ये जो आपने एक बार थोड़ा सा रिपीट कर दिए, ये तो है अपना X X X A seven है, ये हमारा आ गया एक्स टी टू हंड्रेड है, ये आ गया एक्स टी थ्री एंड ये हमारा आ गया एक्स एस टेन और ये जो है हमारा फ्यूजी XT-4।
X A seven two hundred, इससे ऊपर थ्री थ्री आ गया, टेन टेन
तो दोस्तों ये पांच मॉडल्स हैं फ्यूजी फिल्म कैमरास के और ये कैमरास जो हैं दोस्तों बहुत अच्छे हैं, specially when it comes to colour science. अगर आप एक ऐसे फोटोग्राफर हैं जो ज़्यादा पोस्ट वोस्ट के झंझट में नहीं पड़ना चाहते, ज़्यादा एडिटिंग के चक्कर में नहीं, तो फ्यूजी फिल्म की स्पेशलिटी है कि भाई कलर साइंस बहुत अच्छी है। इसमें से X S ten, X T three and X T four ये तीन कैमरा दोस्तों मैंने भी यूज़ किए हैं, तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा इन तीन कैमरा के साथ में और मुझे स्पेशली कलर्स बहुत ही नेचुरल नज़र आए। एंड इसके ऊपर मैंने एक्स एस टेन पे एंड एक्स टी फोर पे एंड एक्स टी थ्री पे वीडियोस भी शूट किए हैं, तो वीडियो क्वालिटी भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। दो I feel इसका जो बैटरी लाइफ है वो थोड़ी सी वीक है, बैट वीक नहीं मतलब मुझे काफ़ी बैटरी लाइफ इसका कम लगा, भी आपको बैटरी लेना ही पड़ेगा। और बट इसका जो एक्स टी फोर का एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा रहा, मैंने उस पर काफ़ी सारे वीडियोस बनाए अपने यूट्यूब के। ये मुझे काफ़ी सॉलिड और एक जिसे आप बोल सकते हैं कि एक, एक सही प्राइस में जो है काफ़ी एक प्रो लेवल कैमरा है। And this lens is the best lens. अगर आप लेने की सोच रहे हैं एक्स टी फोर तो आप, मैं रिकमेंड पर्सनली करूँगा कि आप सिक्सटीन फिफ्टी फाइव का लेंस ज़रूर लें। एफ टू पॉइंट एट का थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, बट अगेन ये बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन है अगर आप एक professional लेवल का काम कर रहे हैं। और I think ये दोनों कैमरा पे आप अच्छी खासी wedding photography, fashion photography, product photography, e commerce, ये सारा काम आप आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये पांचों मॉडल्स आपको अच्छे लगे होंगे और बिगनर है तो भाई ये दो मॉडल्स आपके पास में है ही, तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके फ्यूजी, फ्यूजी फिल्म कैमरास के बारे में क्या राय है और क्या आपने इन कैमरास को कभी एक्सपीरियंस किया। अगर नहीं किया तो आप ज़रूर करिए। मैं इस वक्त राजस्थान में हूँ और जयपुर के अंदर मैं भी आया हूँ शुभ्रांशु सेल्स में, तो अगर आप आसपास रहते हैं राजस्थान में या जयपुर सिटी से हैं तो आप यहाँ आके इन कैमरा को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि हमेशा मैं बोलता हूँ आप कोई भी कैमरा खरीदें आप प्लीज़ उसका जो है टेस्ट शॉट्स ज़रूर लेके देखिए, क्योंकि यहाँ पर बातें करना, रिव्यू देना वो एक अलग चीज़ होती है, लेकिन जो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस होता है उससे आपको एक्चुअल में पता चलता है कि कैमरा की परफॉर्मेंस कैसी है और जिस तरह के फीचर्स आपको चाहिए क्या वो फीचर्स आपको उस पर्टिकुलर कैमरा मॉडल में मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।